जैश्री महांकाल, जैश्री महांकाल जो जो परेशानी है, उसका आपको हल स्वयम मिल जाएगा, तो वो क्या रहत से है, इस उड़े में हम पूरी बात करेंगे, दोस्तों, बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमने जीवन में बहुत से तकलीफे हैं, बहुत सी परेशानी हैं, जो खतम ही नहीं हो पारी है, बहुत से कहत करते हैं हमारे परसनल लाइफ में, जो हमारी परसनल लाइफ में कहीं सारी शिकायते हैं, वो बहुत बड़ा एक डायरा होता है, उन सभी जितनी सारी परेशानिया है, उन परेशानियों का हल है ये रहस्य, गलब उन परेशानियों को परेशानियों से बहुत आसानी से और सरलता से बाहर आ सकते हैं हवाय थोड़ी ते चल रही है लेगिन इने हो कभी आप आनन दीजे तो दोस्तों इस वीडियो में थोड़ी से चर्चा को हम आगे ले जाए उससे पहले एक छोटा समय निविधन करना चाहता हूं कि अगर अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नह कर हमसे बात कर सकते हैं उसका फीस लाग होए दोस्तों अब आते हैं मुद्धि पॉपार सबसे पहला जो रहस्यात्मक बात में एक जो टेक्निकल खामी जो हमें हमेशा आपके लिए कह देता हूं कि हम उन जतनों पर हम जब भी हमें पारिशानी आती है तब हम इश्वर की जो जो हमें सामानी रहते हैं कि चाए दुख हो सुख हो नहीं भगवान का इसमरण और जब करना है यह सब एक पार्ट ओफ एवलब पार्ट ओफ लाइफ ही हमारा है इश्वर का नाम और भगवान का जब करना तो वह जो रहस्य है जो इस दुनिया का सबसे गंभी रहस्य ह है वो है आपका जब अब यहां से वीडियो को छोड़ के मत जाना क्योंकि जब सुनिया मतलब आप वो समझ रहें ऐसा नहीं है होता ऐसा है कि हम कोई भी पूजा पार्ट या कुछ भी चीज़ करते हैं वो हम एक सद्धा और भाव पुर्वक करते हैं बिलकुल करते हैं वो समय जब होता है तो हम पूरा जो समय दो हंटे तीन हन्टे जो हमारे समय पूजा घुता है वहम पूरा इश्वर कोन डेडिकेट रहे और उसी का परियनाम हमने मिलता है अगर मान लीजे कि अगर हम चोईज गंटे न bezंए हर घंटे में पाच मिनित दस मिनित जब भी खाय्ल तो हम continue रोज, regularly अगर उस चीज को करेंगे, करना किया सिर्फ ओम नमरी शवाय का जब तो कि इश्वर के जब से जितनी सारी परेशानियां, जितनी सारी तकलीफ हैं, वो हमेशा के लिए खत्म हो जाती है उसके साथ सब दूसरी बात है, कि हमारे अंदर एक अलग सब्दिल पावर होता है, हमारे अंदर सकारत मकता होती है, हमें अच्छे और दूरे की समज होती है कई वह मि्सका है उन्माना, तो हुघ材न सारों साल पूराना रहस है, जब रिशी मोनी और जितने सारे लोगों जो मनतर की ُन्हों है मन के अंदर मोग से existुन है मन नहीं, उन्हों होना सूप करा है महामरतिय या ओम का मंत्र हो दोस्तों आप सिर्फ आड़ दिन करें मैं ग्यारंटी आप से लग रहा हूं कि आप कोई भी मंत्र ले आड़ दिन कंटिनू इमानदारी से जाप करें उसके बाद जो परिनाम होंगे शायद आप अपने जीवन भर समझ भी नहीं पाएंगे कि इतने गजब परिनाम इस चीजों के मिलते हैं यह बात मैंने ब्लाभ मैं अट कि शेयर करने वाले यह सब लोगों में मत्र द्धं और हमारा में dependent करते हैं इसके लावा और कुछ नि करते जो कुछ है इश्वर का जब सकारत्मक वेद और पुरान के जो हमारी चीजे है उनको सकारत्मक में फॉलो करना सही है